आप देख रहे हैं नेटवर्क ठटित्रे राज कुमार के साथ तो चलिए बढ़ते हैं आज की कहानी के और दूस्तो आज की कहानी है मलोत्रा परिभार के विक्रम मलोत्रा और उनका परिभार अभी अभी कॉलकत्ता के एक सहर शांतिनगर में सिफ्ट हुए थे उनको इस बात का बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि यह सहर उनके लिए कितना घातक साबित होने वाला है मलोत्रा परिभार का अपना बिजनिस था साथ ही इन्हें पैसों की भी कमी नहीं थे यह एक जोइंट फैमली के साथ सहर के सबसे आगरी छोर के एक माकान में रहते थे इस कहानी क शुरुआत सन 2016 के नवंबर के महीने में हुई जब मलोत्रा परिभार नयाना सहर से एक तम हटकर एक बंगले में सिफ्ट हुए थे दरसल वो एक गाउं खेड़ा जैसा इलाका था जहाँ पर अंदिविश्वास को मानने वालों की कमी नहीं थी दरसल इस परिभार के बड़ दो बेटे विक्रम और संदीब थे और भी लोग थे जो बड़ी प्यार से एक जॉइंट फैमिली में रहती थे वैसे जहां मलोत्रा परिवार रहता था वहां से कुछ दाइरे के आसपास तक कोई दूसरा घर यानि के इलाका नहीं था इन्हें गारी से ही निकलना पड़ता या कहीं बाहर जाना होता था इन्हें आपर रहते रहते एक महीना बीट गया पर तब इन्हें कुछ भी अजीब नहीं लगा एक दिन साम के समय बिक्रम और संदीब के कुछ बिजनिस कलिक्स डिनर करने आई थे उनमें से एक बिक्रम का दोस्त राजीब जिसने उन्हें मका दिलाये था, वो भी था, सब लोगों ने मिलकर डिनर इंजोई किया, लेकिन राजीब उस दिन थोड़ा जल्दी में दिखाई पड़ रहा था, राजीब ने कहा, अच्छे बिकरम और संदीब, खाना वागे बहुत अच्छा था, और अब हमी निकलना चाहिए, इस पर बिकर कि इस बात पर घर के लगभग सबी लोग हैरान थे, उन्होंने उससे इसकी बज़े पूछी, तो राजीब ने बताए कि, देखो अभी तुम लोग इस लाके से अनजान हो, तुमें साइद पता नहीं है, कि ये जगए कैसी है, एक तो वैसे भी हमें, 40 से 45 किलोमीटर तक का सफर तै करना है, और देर रात का समय होगा, और ऐसे में अगर गलती से भी कुछ अनुहनी हो गई, तो ना जाने हमारे क्या होगा, संधिप बोला, अनुहनी, कैसी अनुहनी, तबी राजीब बोला, अनुहनी का मतलब यह है कि, कहीं गलती से भी कोई टौनी चुडैल, या निसी डाक हमसे टकरा गई, या अगर अंधिरे में हमसे कोई गलती हो गई, तो ना जाने मेरा क्या परिणाम होगा, विकरम थोड़ा चौका और बोला, अरे राजीब, तो यतना पड़ा लिखा हो के भी, यह कैसी बेतु की बाते कर रहा है, आखिर तो किसकी बात कर रहा है और ये टौनी चुडैल और ये निसी डाक, क्या है ये सब, इस पर राजीब सिर से पसीना पहुंचते हो बोला, अरे मेरे दोस्त, ये बंगाल है बंगाल, यहां के कुछ गाउं सहरों पर निसी डाक और चुडैलों का राज है, और ऐसे में तू कह रहा है कि मैं आज देर यहीं पर रुक जाओं, अगर मुझसे कोई गलती हुई, या साइध किसी ने कोई टोना टोटका किया हो, और मैं वहां से गुजर गया तो, तुझे पता है मेरे क्या अंजाम होगा, विक्रम उसकी बात उपए कुछ सोच रहा था, कि तभी विक्रम की पतनी कीर्थी बोली, राजीब भाई, आपके कहने का मतलब यह है कि इस सहर में देराद घर से निकलना बहुत ही खतरनाक है, राजीब बोला, जी बिलकुल, ये जगह काला जादू से गिरा हुआ है, यहां हर कुछ दूरी पर नकारात्मक उड़ जाएं, अपनी प्रभाव डालने को तयार रहती हैं, अगर गलती से भी, आप इतर लगाकर निकलते हो, या फिर चौराय से गुजरते हो, तब ज़्यादा तर मौकों पर, वो बुरी सक्तियां आपको अपने घर में ले लेती हैं, नए साल के समय भूल के भी देरात, किसी के आवाज का जवाब ना दें, और नहीं खोलें, साती गले में एक तावी जरूर बांद रखें, जो आपको उन बुरी सक्तियों से बचाय रखें, विक्रम तोड़ा गुसे में, राजीप को बोला, बस यार, अब तुझे जो बोलना था तुने बोल लिया, अब तु जा सकता है, राजीप भी वहाँ से दबे विक्रम, तुम्हें नहीं लगता कि कल राजीप भाई ने बताई थी, हमें उस पर गौर करना चाहिए, विक्रम ने कहा, कौन सी बात, देखो ये गाउं खेडा है, यहां राए का पाहर बड़ी जल्दी बन जाता है, हलका कुछ हुआ होगा, तो गाउवालों ने बात को कह तक खीज दिया, असल में ऐसा कुछ नहीं होता, कीरती ने कहा, हाँ तुमरे बात तो ठीक है, पर फिर भी हमें उनकी बातों को एकदम से नजर अंदाज नहीं करना चाहिए, कुछ ना कुछ तो उनकी बातों में सच्चा ही रही होगी, जो सायद हमें किसी मुसिबत से बच लोटते थे, इसी तरह एक रात चप हो दोनों सायद अपने ऑफिस मीटिंग से देर रात खल लोट रहे थे, और चप उन्हें एक बुर्ज नाम के चोरही से गुजरना था, तो उन्होंने उस चोरही पर जाकर जैसे ही गाड़ी गुमाई, तो सामने उन्हें चार औरते सफ पर उनके तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई, इस पर विक्रम गाड़ी से उतरा और उन्हें चिलातों कह रहा था कि वो गाड़ी के सामने से हड़ जाए और उन्हें रास्ता दे, उन्होंने एक गुंगट कर रखा था, जिस पर जैसे उनका चहरा तो इन्हें ठीक तरह से दिख नहीं रहा था, पर विक्रम को उन चारो औरत के हाथ में ठाली नजर आ रही थे, तब ही विक्रम की नजर एक एक करके चारो ठाली पर पड़ी, तब तो उसके होसी उड़ गए, उसने देखा कि हर ठाली में एक कटोरी है और उसमें खोन है, उसके अगल मगल नमक न देखकर विक्रम और थोड़ा हैरान हुआ तभी वो चारो एक साथ बंगाली भासा में बोली अमादेरा टीका देना जिसका मतलब हिंदी में होता है कि हमसे टीका लगवालो उनमें से एक औरत विक्रम को खून का टीका लगाने ही वाली थी कि विक्रम एकदम से धरपड़ा ग से सहम गई थे वो दोनों गाड़ी में बैटे ही थे कि उन्हें अभी भी ऐसा नहीं लग रहा था जैसे ये चारों कोई चुडैल हो उन्हें ऐसा लग रहा था जैसे गाउं की कुछ बागल औरतों से उनका पाला पड़ा है विक्रम ने गाड़ी पीछे की और फिर अचानक की कोई औरत उसी गाड़ी के सामने आ गई और गाड़ी से जाटकराई तभी विक्रम ने तुरंती ब्रेक लगा दिया अब तो विक्रम के होशी उड़ गए थे देर रात दो बजे का एक तो समय था और ऐसे में इस तरह हुआ हाथसा अपने आप में ही हिला कर रख देता है विक्रम और संदीब को कि यहाँ पर अब जाधा रुखना बहुती खतरनाक साबित हो सकता है इसी बज़े से विक्रम ने गाड़ी को तुरंती वहां से निकाला दूसरी तरफ वहां घर पे भी बाकी सबी लोग बड़े गहरी नीद में थे तभी उनके दरवाजी पर एक द पहुची कि उसकी जोरदार चीक निकल गई उसकी चीक सुनकर घर के बाकी के लोग भी वहां पर पहुचे कीरती बहुत ज़्यादा घबराई और डरी हुई थी कीरती उस समय कुछ बोलने की हालत में नहीं थी कीरती बहुत ज़्यादा परिसान थी सब लोग बस उससे यही जानना चाते थे कि आकर ऐसा क्या देख लिया कीरती ने कि वो इतनी जादा डर गई कीरती ने बताया कि दरसल जैसे उसने दरवाजा खोला कि तभी सामने उन्हें भिक्रम और संदीब खड़े मिले जिनकी गर्दन गायक थे वो अपने हाथ में अपनी गर्दन लिये थे और साथे उनके पीछे उसने चार आड़ते भी देखी जो की सफ़ेस साड़ी में एक हार लिये खड़ी थी कीर्थी की बातों में सच्चाई साफ साफ जलक रही थी सबको कीर्थी को इस तरह सैमावद देखकर बहुत गहरा गए सबने उसे यही बोलकर सांथ किया कि उसने जो कुछ भी देखा था वो सिर्फ और सिर्फ उसका बहम था इससे जादा कुछ नहीं पर कीर्थी तो लगातार विक्रम को याद किये जा रही थी थोड़ी ही दिर बाद सामने से विक्रम और संधिप आए विक्रम को सही सलामत देखकर कीर्थी थोड़ी सांत हुए जब उन दोनों को कीर्थी के इस हालत के पीछे की बात पता चली तब वो लोग भी हैरान रह गए वो दोनों भी थोड़ी सेमे ही दिखाई पड़ रहे थे क्योंकि अभी अभी वो भी एक बयानक हादसा जेल कर आ रहे थे खेर विक्रम या संधिप दोनों में से किसी ने भी इस बात का जिक्र नहीं किया एक हपता बीता और एक सुभे विक्रम अपने कमरे में सोया हुआ था कि तभी उसके जोरों से चिंगारने और चीखने की आवाज आई कीरती भी उस समय नीचे थी सब लोग भागते भागते विक्रम के कमरे में गए तो उसे देखकर वो सभी हैरान रह गए उन्होंने देखा कि विक्रम खुदी हातों से खुद का गला गोट रहा है वो अपनी उंगलिया भी चबाने की कोसिस कर रहा था इससे पहले कि कुछ और गलत होता सब लोग विक्रम के कमरे का दरवाजा तोड़कर अंदर गुसे अंदर गुसकर सब ने विक्रम को कसके पकड़ा और उसके चहरे पर पानी के छीटे मारी छीटे मारने के बाद जैसे ही विक्रम एकदम से होस में आया तो विक्रम ने कहा कि उसका सिर बहुत भट रहा है विक्रम बहुत जादा बीमार पढ़ने लगा शेहर के कैमशूर डॉक्टर्स से उसकी जांच कराई गई पर कोई असन नहीं हुआ अब विक्रम का प्रभाव घर के दूसरी लोगों पर भी पढ़ने लगा था विक्रम की पतनी कीरती वी अब बड़ी अजीब सी हैरत अंगेज हरकते कल रही थी वो कभी दस सेकेंड में सबजियां काड़ देती तो कभी कब भरके गरम चाय एक घोट में पी जाती कभी तो कीरती मरदानी आवाज में बात करती पर ये सिर्फ उसके साथ तभी होता जब सुरज पूरी तरह से डल चुका होता संदीब एक शाम यूही इस बात पर चिंतन कर रहा था उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे घर के एक कौने पर वो बैठा ही था कि तब ही उसकी बेटी परी कॉलिज से लोटी वो फोन पर किसी से बात कर रही थी बातो ही बातों में संदीब ने सुना कि परी अपने किसी दोस से कह रही थी कि आज उसे चोरहे पर कोई कंकाली सेर मिला था पहले तो वो उसे देखकर बहुत जादा ड़ गई पर बाद में वो उसे पेरों से मारते मारते घर के पास तक ले आई परी उसके बाद उपर के कमरे में गई ही थी कि तब ही संदीब ने परी के बैग में देखा कि उसके बैग में काला जादू करने का सामान है निम्बू, मिर्ची के माला और लहसुन संदीब ऐसा देखकर परी को बहुत डाटा और दुबारा ऐसी हरकत ना करे इसकी चेतावनी थी पर ना तो संधिब को इस बात का अंदाजा था और ना ही परी को कि आकर उसके किये गए अपराद का क्या अंजाम होने वाला है फिर उसी रात लगबग साड़े बारा बजे परी एकदम से छट पटाने लगी वो गहरी नीद में थी कि तभी परी के खौपनाक चीक से सबकी नीद टोटी इसके तुरंट बात वो सब भागते हैं परी के कमरे में पहुँचे तो परी एक कौने में एक अलमीरा के पीछे चुपी बैटी थी जब उसकी माँ उसके करीब गई तब परी डरते वे बोली कि उसने अभी अभी अपने पैरों के पास एक अजीब सी बूरी औरत को देखा है जो उसका अंगूठा चूस रही थी घरवालों को हैराने तो सबसे ज़ादा तब हुई जब उन्होंने खुद अपनी आँखों से देखा कि परी के अंगूठे में वाके में खून निकल रहा था अब आकिरकार आधी रात का समय था और अब इस समय क्या किया जा सकता था पर तब ही संदीब को एकदम से खयाल आया कि इससे पहले ये परिशाने जो पहले उसके बड़े भाई बिक्रम को ही थी ये किसी और के गले पड़े उससे पहले ही संदीब को अब सब कुछ सच सच बता देना चाहिए शैद इसी में सब की भलाई हो और यही सोचकर संदीब ने सबसे कहा कि आप सब मेरे साथ नीचे आये उपर परी के साथ उसकी मा रह गई थी संदीब ने सब को लेविंग रूम में बला कर सब कुछ बताया कैलाज देवी जो कि उस घर की सबसे बड़ी थी उन्होंने कहा कि जरूर इसके पीछे काला जादू किया गया है पिछले तीन हपते से बिक्रम का लगातर इलाज चल रहा है पर बावजुद इसके उसकी हालत में कोई सुधान नहीं है जब दवा काम नहीं करती तब दवा काम करती है इससे पहले कि अब देर हो जाए सभी को इन दोनों को ही संभुनाद बाबा के द्वार लेकर जाना होगा अगली सुभा जल्दी से ही सभी लोग उन दोनों को लेकर संभुनाद बाबा के द्वार गए कैलास देवी जो कि उनके पहचान की थी बाबा भी उन दोनों को ठीक करने का दावा कर रहे थे इसके तुरंत बाद बाबा ने उन दोनों के उपर एक बीधी करनी चाहे उसके बाद बाबा अपने कुछ लोगों के साथ उन दोनों को लेकर अपने कमरे में गए लगभग आदे घंटे बाद बाबा लोटे और उन्होंने कहा दरसल विक्रम के उपर भी वही काला जादू किया गया है जो की परी के उपर किया गया है दरसल विक्रम ने कुछ औरतों के तंतर अराधना को भंग कर दिया था उसने उन बस्तों के साथ छेट छाड़ की थी साथ ही वो औरते अब पूरी तरह से अपने काली विद्या के जरिए विक्रम के आत्मा को उसके सरीर से अलग करना चाहती है दभी संदीब बोला हाँ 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 मुझे याद है रास्ते के बीच में भाई साब कुछ समय के लिए गाड़ी से उतर कर जाड़ियों की तरब गए थे जब वो वापस लोटे तब वो काफी डरे हुए थे बाबा ने कहा यही सच्चाई है दरसल बिक्रम उन सभी चीजों का मजा कोड़ा रहा था और वही उसने कुछ गलत किया जिससे इस काला जादू का परभाव पड़ा काला जादू का परभाव इतना खतनाक हो सकता है कि इसका परभाव सिर्फ एक महिने में किसी भी आमसे सक्स को उसके रूँ से अलग कर सकती है इसके बाद सभी लोग बाबा से विक्रम और परी की जिंदिगी की भीक मागने लगे बाबा ने कहा परी तो आसानी से मुक्त हो सकती है पर विक्रम की हालत थोड़ी नाजुक है फिर उसी साम तक परी ठीक हो गई थी और बाबा ने उसे माला पहनने को दिया पर अब सभाल था कि विक्रम कैसे उस काला जादू से बचेगा क्योंकि तीन हपते तो पहले ही गुजर चुके थे उस बाबा ने कहा तुम लोग फिक्र मत करो विक्रम को हम कुछ नहीं होने देंगे उसके बाद लगभख एक हपते तक विक्रम के उपर तरह तरह के तोटके अपनाए गए उसे रात रात भर जंजीर उसे बांद कर रखा जाता और उसे खाने में नमक ही दिया जाता एक हपते बाद एक आखरी रात थी बाबा ने कुछ और लोगों के साथ मिलकर बिक्रम के उपर सुधी करण वाला यक किया और भगवान की दया से बिक्रम के अंदर उसकी जान वापस आ गई बिक्रम एकदम से ठीक हो गया था और अगली सुभा बाबा ने बिक्रम के परिवार को बलाया और फिर बिक्रम को उसके परिवार समेती सही सलामत स्वाप दिया इस घटना के पाद बिक्रम और उनका परिवार वहां से दूर सिफ्ट हो गए वाके बिक्रम को उनके किये का परिणाम मिल गया था आज भी जब बिकरम अपने साथ बीते उस घटना को याद करते हैं तो देह लोटते हैं दोस्तो ये कहानी आपको काला जादू के एक उधाहरंड दिखाने के लिए काफी है कि काला जादू किस हद तक घातक साबित हो सकता है तो दोस्तो इस कहानी में बस इतना है तब तक के लिए बाई एंड ठेक क्याज़